किसान शुरू से ही हमारे देश का आधार रहे हैं। इनोवेशन और कुछ ठोस उपायों के जरिए सरकार देश के इस आधार को मजबूत करने की कोशिश कर रही है। किसानों की आय को दोगुना करने और कृषि को आत्मनिर्भर बनाने के लिए कई कदम उठाए जा रहे हैं। उन्हीं में से एक है biotech agriculture innovation science application network यानी बायोटेक किसान। ये स्कीम किसानों के लिए है जिसे किसानों द्वारा ही विकसित किया गया है। डिपार्टमेंट ऑफ biotechnology के अनुसार अब तक देश के सभी 15 कृषि जलवायु क्षेत्रों और 110 आकांक्षी जिलों को इसमें कवर किया गया है और इसके अंतर्गत 146 बायोटेक किसान हब स्थापित किए जा चुके हैं। इसका उद्देश्य खेतों के स्तर पर लागू किए जाने वाले नवीन समाधानों और प्रौद्योगिकियों का पता लगाने के लिए विज्ञान प्रयोगशालाओं को किसान से जोड़ना है। हाल ही में जैव प्रौद्योगिकी विभाग ने इस कार्यक्रम को नॉर्थ ईस्ट के किसानों के लिए भी शुरू कर दिया है। इसके जरिए पूर्वोत्तर क्षेत्र के किसानों की स्थानीय समस्याओं को समझकर उनका वैज्ञानिक रूप से समाधान किया जाएगा। बायोटेक किसान के जरिए किसानों की समस्याओं का समाधान किया जाएगा। पूर्वोत्तर क्षेत्र मुख्य रूप से कृषि प्रधान है और कृषि कार्यों में इस क्षेत्र की 70% जनसंख्या कृषि और संबंध क्षेत्र में आजीविका के लिए लगी हुई है। बायोटेक किसान को लेकर PBNS ने Himalayan environmental studies and conservation organisation की साइंटिस्ट डॉक्टर हिमानी पुरोहित से बात की। चलिए सुनते हैं उन्होंने इसके बारे में हमें क्या बताया।
हमें जिस जिस जगह पे हम काम कर रहे हैं वहीं पे किसान हब क्रिएट करना, जैसे किसान हब से हमें मतलब था, क्योंकि अगर कोई किसान किसी सुदूर गांव में बैठा हुआ है तो उसे पॉसिबल नहीं होता। किसान अलग-अलग टाइप के होते हैं, एक बहुत छोटा सा किसान होता है, उसकी एक बहुत छोटी सी समस्या होती है, उसके लिए वो किसी वैज्ञानिक संस्थान पे जाना संभव नहीं है। तो हम लोगों ने इस परियोजना के माध्यम से ये किया कि जिस जिले में हम काम कर रहे थे, उदाहरण के लिए हमने अल्मोड़ा में काम किया, तो अल्मोड़ा में ही हमने एक किसान हब को तैयार किया और उस किसान हब में हमने कई फैसिलिटीज किसानों के लिए उपलब्ध कराई, जैसे एग्रीकल्चर रिलेटेड कोई टूल हो, किसान उसको खरीद नहीं सकता है तो वहां से वो ले सकता है और उसको खेती के लिए इस्तेमाल कर सकता है। या किसान को बीज की आवश्यकता हो तो बीज के लिए वो बहुत दूर ना जाए, उसी के नजदीक अगर कोई ऐसी हब हो तो उस हब से वो चीजें लेकर के उसका इस्तेमाल कर सके। तो एक तो हम लोगों ने जगह-जगह पे एक बायोटेक किसान हब का निर्माण किया। दूसरा, इस परियोजना में जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज थी वो ये थी कि ऐसा बहुत कम हुआ है कि जो वैज्ञानिक होते हैं वो किसानों के खेतों तक पहुंचे। तो इसमें पहली बार ऐसा हुआ कि किसान हमारे लेबोरेटरी तक, संस्थानों तक गए, उन्होंने वहां जाकर के संस्थानों की कई तकनीकी के बारे में जाना, उसका ज्ञान लिया, उनके बारे में समझा और पहली बार वैज्ञानिक भी किसानों के खेतों तक आए और उन्होंने वहां उनके साथ मिलकर के उनकी समस्याओं का समाधान भी किया।
डॉक्टर हिमानी आगे बताती हैं कि इसके तहत किसानों के बीच ही किसान लीडर्स चुने जाते हैं।
थी, हमने किसानों के बीच से ही किसान लीडरशिप डेवलप की, जिसको कि हम बायोटेक किसान फेलो के नाम से जानते हैं। और हमने किसानों के बीच में जब लीडरशिप डेवलपमेंट किया तो उससे हमें जो सबसे बड़ा फायदा इस परियोजना को हुआ वो ये हुआ, क्योंकि किसान की समस्या को एक तो वो लीडर पहले से उसी क्षेत्र का है तो वो बहुत अच्छी तरीके से जानता था कि पर्टिकुलर इस रीजन में क्या प्रॉब्लम होगी। तो जब हम लोग उस गांव में पहुंचे तो लीडर ने हमें उन समस्याओं के बारे में अवगत कराया और अगर समय पे परियोजना के रहते रहते गांव में कोई प्रॉब्लम होती, सपोज हमने कोई बीज दिया, उसके बाद उसमें कोई प्रॉब्लम आती तो लीडर का काम था कि वो हमें आकर के उसके बारे में बताए। तो इसी तरीके से हमारे बहुत से लीडर डेवलप हुए और उन लीडरों ने बहुत से प्रोग्रेसिव फार्मर्स का एक नेटवर्क बनाया जो कि आज सबके लिए एक रोल मॉडल है। मैं आगे आपको बताऊंगी किस तरीके से किसान आज हमारे लिए वहां पे ऐसे हैं जो कि सबके लिए एक रोल मॉडल है और उनको देख करके बहुत से किसानों ने फॉलो अप भी करना शुरू करा।
वह कहती हैं, बीज से लेकर बाजार तक किसानों की मदद की जा रही है और इसके माध्यम से मिल रही तकनीकी मदद के कारण ही आज किसान लाखों रुपए तक कमा रहे हैं।
हमने बीज से लेकर के बाजार तक काम किया, जहां हमने किसानों को एक तरफ से बीज प्रोवाइड करवाया, वहीं उनके मार्केटिंग के लिए क्या होना चाहिए उसके बारे में भी हमने सोचा।
बायोटेक किसान के माध्यम से आज महिलाएं सशक्त हो रही हैं, उन्हें रोजगार से जोड़ा जा रहा है और वो आज विदेशों तक यात्रा कर रही हैं। एक ऐसी ही महिला के बारे में डॉक्टर हिमानी ने PBNS को बताया।
हमारे इस बायोटेक किसान में महिला किसान ज्यादा आगे बढ़ कर के आई। तो अभी आपको एक एग्जांपल और बताती हूँ कि हमारे यहाँ पे ही देहरादून में ही शुक्लापुर गांव में एक महिला किसान है रंजना कुकरेती करके। जब वो इस तरीके से खेती में काफी अच्छा काम कर रही थी और हमें उन्हें नई तकनीकी से जोड़ना था, तो उनको एक्सपोजर के लिए इसी परियोजना के तहत फिलीपींस भी भेजा गया, क्योंकि वो व्यक्तिगत तौर पर ही चावल की खेती करती थी। तो कहीं ना कहीं किसी चीज की कमी ना रह जाए या उन्हें हाई तकनीकी या हम कैसे ज्यादा पैदावार करें उसकी जानकारी के लिए उनको वहां भेजा गया और वहां से वो सीख करके आई और उन्होंने यहाँ कम से कम 600-700 महिलाओं को चावल की खेती के लिए प्रमोट किया और उनका एक नेटवर्क बनाया।
डॉक्टर हिमानी कहती हैं कि बायोटेक किसान की वजह से स्थानीय उत्पादों को बढ़ावा मिल रहा है। ये वोकल फॉर लोकल की सफलता ही है जिसकी वजह से आज युवा भी खेती से जुड़ रहे हैं। वे माइग्रेट न करके अपने गांवों में खेती कर अच्छी कमाई कर रहे हैं।
स्थानीय संसाधनों पर आधारित कार्य किया जाए जिससे कि हम लोग अपने कहीं ना कहीं स्थानीय रोजगार को बढ़ावा देंगे और इस तरीके से हमारे युवा जब गांव में रुकेंगे तो कई चीजों का हमारी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी।
तो इसी बायोटेक के माध्यम से ऐसे किसान हमारे सामने मिलकर के आए जिन्होंने कि ना केवल माइग्रेशन को रोका है बल्कि वहीं पे रह के अच्छी कमाई करके और युवाओं को भी रोका है। ये तो मैं आपको वो संख्या बता रही हूँ जो सीधे हमारी स्कीम से जुड़े थे। उनको देख करके, उनको एज ए रोल मॉडल मान करके कई किसान गांव में रुके हुए हैं। और चक्रोता में एक बहुत बड़ा उदाहरण है कि किसान कई जो हिमाचल में थे, दूसरों के बगीचों में काम करते थे, वहां बागवानी करते थे, आज वो उत्तराखंड वापस आकर के अपनी बागवानी करके और हजारों की संख्या पे लोगों के लिए रोल मॉडल बन करके और बागवानी कर रहे हैं और बहुत अच्छा मुनाफा कमा रहे हैं।
आज पानी की समस्या हो, मिट्टी की जांच हो, उन्नत बीज की कमी हो या बाजार तक किसानों की आसानी से पहुंच सुनिश्चित करना हो, सरकार द्वारा हर संभव प्रयास किए जा रहे हैं। कोरोना काल में भी हमारे देश के कृषि क्षेत्र ने अपना दमखम दिखाया है। देश का कृषि क्षेत्र, हमारे किसान, हमारे गांव आत्मनिर्भर भारत का आधार है। ये मजबूत होंगे तो आत्मनिर्भर भारत की नींव भी मजबूत होगी। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। धन्यवाद।